स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो में आज हम JPSC का जो एग्ज़ाम होने वाला है 2 मई 2021 को, उसके लिए एग्ज़ाम चॉइस क्वेश्चन लेके आए हैं और ये One Liner के फॉर्म में ले लाए हैं। और जो हमारा Test Series चल रहा था ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू वो तो चलता ही रहेगा, लेकिन ये सोचा कि Quick Revision के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये टॉपिक वाइज आपका Quick Revision के लिए मैं इस तरह का वीडियो लाते रहूँगा, ठीक है। और Test Series वो भी कंटिन्यू चलते रहेगा। और कोशिश करते हैं कि अप्रैल के मंथ में आपका पंद्रह पंद्रह सेट आपका Paper – 1 के लिए और Paper – 2 के लिए पंद्रह, इस तरह से टोटल तीस सेट क्वेश्चन आपका एमसीक्यू के फॉर्म में चलाएंगे। और इस तरह से Quick Revision के लिए आपका जो है वो One Liner के फॉर्म में भी टॉपिक वाइज इसमें कंटिन्यू हम कवर करेंगे इस चैनल के माध्यम से। तो इससे क्या होगा कि आप लोग क्वालिफाई कर जाइएगा JPSC के पीटी के, के एग्ज़ाम को, ठीक है। तो इस वजह से इसमें ज़्यादा डिटेल नहीं है, केवल आप लोग को अब जो समय है, केवल एक महीने का समय बचा हुआ है, उसमें आप जितना से जितना ज़्यादा हो सके वो प्रैक्टिस सेट आप कवर कीजिए, उससे क्वेश्चन अगर आता है तो आपको फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। अब नए चीज़ पढ़ने का समय नहीं है, अब जो पढ़ चुके हैं उसको आप लोग प्रैक्टिस करके सॉल्व कीजिए। तो चलिए ज़्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं। अगर आप लोग को स्टडी मटेरियल चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल, मेरा दो टेलीग्राम चैनल है, एक है कंफ्यूजन 9.2.11 के नाम से और एक है Test Series Academy के नाम से। उन दोनों का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं डायरेक्ट, और वैसे भी सर्च करके आप लोग ऑटोमेटिक ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को One Liner देखते हैं, उसके बाद नेक्स्ट जो वीडियो है वो मैं ऑब्जेक्टिव डालूंगा, ठीक है, Test Series. तो यहाँ पे बोल रहा है कि विश्व की प्राचीनतम गणतंत्रीय शासन प्रणाली को किस नाम से जाना जाता है? तो ये हो जाएगा मुंडा मानकी व्यवस्था। दूसरा है मुंडा मानकी व्यवस्था में पट्टी पंचायत या परहा पंचायत का गठन कितने ग्राम समूह को मिलाकर किया जाता है? तो ये हो गया 15 से 20 ग्राम समूह को मिलाकर किया जाता है। तीसरा ये मुंडा मानकी व्यवस्था में डाकू डाकुआ का कार्य क्या है? तो इसका हो जाएगा संदेश संप्रेषण करना। नेक्स्ट आइए मुंडा शासन व्यवस्था में पाहन को दी गई कर मुक्त भूमि क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है डाली कटारी, ठीक है। नेक्स्ट आइए किस जनजाति की परंपरागत शासन व्यवस्था को खूंट कट्ठी प्रथा प्रथा का नाम दिया गया है? तो खूंट कट्टी प्रथा का नाम दिया गया है, तो ये मुंडा हो जाएगा, मुंडा जनजाति की परंपरा में। नेक्स्ट आइए मुंडा मानकी शासन व्यवस्था में ग्राम प्रमुख को कहा जाता है, तो ये हो जाएगा हातू मुंडा। नेक्स्ट आइए कर्ता दीवान कोतवाल पांडे किस पदधारक के सहयोगी अधिकारी थे? तो ये हो जाएगा परहा राजा के।
नेक्स्ट है, खूंटकटी ग्राम में पनभरा किसका सहयोगी होता है? तो ये हो जाएगा पाहन का, पहान का, ठीक है। नेक्स्ट आइए, किस काल में मुंडा मान की व्यवस्था भूईहरी व्यवस्था के नाम से जाने, जाना जाने लगा? तो ये हो जाएगा नागवंशी काल। नेक्स्ट आइए, मुंडा मान की क्षेत्र में जागीरदारी प्रथा का उदय किस शासनकाल की विशेषता थी? तो ये हो जाएगा मुगल काल। नेक्स्ट आइए, नागवंशी शासन व्यवस्था में भंडारी, बक्सी, घटवाल जैसे अधिकारी किस स्तर पर नियुक्त किए जाते थे? तो ये हो जाएगा ग्राम स्तर पर। दोस्तों इसे क्या कीजिएगा आप, एक दो तीन बार में आपको पीडीएफ भेज, भेज दिया जाएगा कुछ देर के बाद, वहाँ पे आप लोग इसे डाउनलोड करके आप लोग क्या कीजिएगा कि दो तीन बार एक बार रिवीजन कर लीजिएगा तो याद हो जाएगा। और डिटेल के लिए इसका जो झारखंड का जो बुक है वो आप लोग को खरीदना पड़ेगा पूरा डिटेल पढ़ने के लिए, ठीक है। तो वो आपको मेंस में फायदा करेगा। नेक्स्ट आइए, नागवंशी शासन व्यवस्था में वित्तीय मामलों का प्रमुख कहलाता था। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप लोग याद रखिएगा, दीवान। नेक्स्ट आइए, किस शासन व्यवस्था में प्राचीनतम कहावत है पाहन गांव बनाता है महतो गांव चलाता है? तो ये भी अच्छा का क्वेश्चन है, तो ये हो जाएगा पड़हरा शासन प्रणाली। नेक्स्ट आइए, पड़हरा शासन व्यवस्था का संबंध किस जनजाति से है? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये हो जाएगा उरांव जनजाति से। नेक्स्ट आइए, पड़हा शासन व्यवस्था में पड़हा राजा को दी गई कर मुक्त भूमि कहलाती थी। ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे कलेक्शन दिया गया है, आप लोग इसे हमेशा याद रखिएगा। तो ये हो जाएगा मझियस भूमि, ठीक है। पढ़-, पड़हा शासन व्यवस्था में पड़हा राजा को दी गई कर मुक्त भूमि मझियस भूमि कहलाती थी। नेक्स्ट आइए, किस जनजाति के पंचायत में महिलाएं शामिल नहीं होती थी? तो ये हो जाएगा उरांव जनजाति। नेक्स्ट आइए, बोला कि पड़हा शासन व्यवस्था में ग्राम प्रमुख कहलाता है, तो ये हो जाएगा महतो। नेक्स्ट आइए, संथाल जनजाति की ग्राम सभा कहलाती है, तो ये हो जाएगा मोड़े होड़। उसके बाद आइए, संथालों की पारंपरिक शासन व्यवस्था मांझी परगनैत किस जनजाति से ग्रहित की गई है? तो ये हो जाएगा सौरिया पहाड़ी। नेक्स्ट आइए, मांझी परगनैत व्यवस्था में जोग मांझी का कार्य है, तो नेक्स्ट हो जाएगा गांव में नैतिक व्यवस्था कायम रखना। उसके बाद आइए, संथाल ग्राम की सुरक्षा प्रहरी है, तो ये हो जाएगा लासेर टेंगोय। नेक्स्ट आइए, मांझी परगनैत व्यवस्था का सर्वोच्च अधिकारी कहलाता है, तो ये हो जाएगा परगनैत।
नेक्स्ट आइए, संथालों में पाँच से आठ ग्राम मिलकर गठित की गई संस्था देश मांझी का प्रमुख कहलाता है, तो ये हो जाएगा मोड़े मांझी। नेक्स्ट आइए, संथालों के पारंपरिक शासन व्यवस्था में भगदो प्रचा का अर्थ है, तो ये हो जाएगा वरिष्ठ बुजुर्ग। नेक्स्ट आइए, किस जनजाति की परंपरागत शासन व्यवस्था ढोक ढोकलो सोहोर कहलाती है, तो ये हो जाएगा खड़िया। झारखंड की कौन सी जनजाति पंचायत प्रणाली का विरोध करती है, तो ये हो जाएगा खड़िया जनजाति। नेक्स्ट आइए, खड़िया जनजाति के ग्रामीण पंचायत कहलाता है, तो ये हो जाएगा धीरा। नेक्स्ट है, धीरा पंचायत का प्रमुख सभापति कहलाता है, तो कौन कहलाता है, तो ये हो जाएगा ढंडिया। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट बोल रहा है कि खड़िया जनजाति के परंपरागत पंचायत में सबसे ईमानदार एवं न्यायप्रिय व्यक्ति को किस पद पर नियुक्त किया जाता है, तो ये हो जाएगा करटाहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करटाहा खड़िया परिवारों के शुद्धिकरण के लिए कौन सा संस्कार आयोजित करता है, तो ये हो जाएगा भात भितार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढोकलो सोहोर व्यवस्था में तिंजोकड़ का कार्य क्या है, तो ये हो जाएगा आय व्यय का लेखा जोखा रखना। नेक्स्ट है, खड़िया शासन प्रणाली में खूंट स्तर पर गठित अंतरग्रामीण पंचायत का प्रमुख कहलाता है, तो ये हो जाएगा खड़िया घाट। नेक्स्ट है, संथाली शासन व्यवस्था में दिया जाने वाला सर्वोच्च दंड क्या है, तो ये हो जाएगा बिटलाहा। नेक्स्ट है, रेड नामक अधिकारी की नियुक्ति किस परंपरागत शासन व्यवस्था में की जाती है, तो ये हो जाएगा ढोकलो सोहोर। नेक्स्ट है, सदान समाज में गठित अंतर्जातीय पंचायत को किस नाम से जाना जाता है, तो ये हो जाएगा बाला पंचायत। नेक्स्ट है, किस जनजाति के पंचायत प्रमुख को दोहर कहते हैं, तो ये हो जाएगा बथुरी। नेक्स्ट है, सबर जनजाति के पंचायत में गोड़ाइत का क्या कार्य है, तो ये हो जाएगा सूचना पहुंचाना। नेक्स्ट है, किस जनजाति के पारंपरिक व्यवस्था में सरदार नामक अधिकारी की नियुक्ति की जाती है, तो ये हो जाएगा गोड़ाइत जनजाति में। नेक्स्ट है, बैगा पंचायत का प्रमुख कहलाता है, तो बैगा पंचायत का प्रमुख कहलाता है तो वो क्या कहलाता है, मुकद्दम। नेक्स्ट आइए, नेक्स्ट बोल रहा है कि बिंझिया जातीय पंचायत में ग्राम प्रमुख को क्या कहा जाता है, तो ये हो जाएगा मादी एवं गद्दी इसे कहा जाता है। सियान और सीख किस अधिकारी के प्रमुख सहयोगी होते हैं, तो ये हो जाएगा इसका आंसर मुकद्दम के। बिरोहर जनजाति का सर्वोच्च संगठन कहलाता है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये हो जाएगा टंडा।
नेक्स्ट है, नाय एवं दिगुआर किस जनजाति के शासन व्यवस्था चलाने में मुख्य भूमिका निभाते हैं? तो ये हो जाएगा बिरोहर जनजाति। नेक्स्ट है, गौड़ जनजाति के पंचायत का प्रमुख कहलाता है, तो ये हो जाएगा सयाना। नेक्स्ट है, खोंड जनजाति में ग्राम मुखिया को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा गौरिया या सरपंच। नेक्स्ट है, झारखंड के किस जनजाति के पास परंपरागत जातीय पंचायत नहीं है? तो इसमें हो जाएगा लोहरा एवं महली जनजाति के पास। नेक्स्ट है, खरवार जनजाति की अंतर्ग्रामीण पंचायत कहलाती है, तो इसका आंसर हो जाएगा चट्टी, पचौर और सतौरा। नेक्स्ट है, किस जनजाति में ग्रामीण विवादों के निपटारा हेतु सामुदायिक परिषद गठित की जाती है जिसका संचालन नायक करता है? तो ये हो जाएगा इसका आंसर बंजारा। तो चलिए इस तरह से आपका जातीय शासन व्यवस्था से जो कलेक्शन किया गया है वो इसमें इतने सारे ऑब्जेक्टिव One Liner क्वेश्चन में आपका खत्म हो गया है, ठीक है। इसे एक दो तीन बार आप लोग Revision कर लीजिएगा और अच्छे से समझ लीजिएगा। हालांकि समझने वाला इसमें चीज़ नहीं है, आपको इसमें तब सब डिटेल समझ में आएगा जब आप पूरे डिटेल रूप में पूरे बुक को, झारखंड स्पेशल बुक को आप लोग इसका अध्ययन करते हैं, तभी आपको इसमें ज़्यादा समझ में आएगा। ये मैंने केवल पीटी पास करने के लिए इसका किया है। नेक्स्ट वीडियो में हम ऑब्जेक्टिव लेके आएंगे, ठीक है। तो अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट्स बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप लोग उसे ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।